दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त जीतू और स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel simple way tutorial में sikholekinapnibhashamai। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में जो विंडोज़ पे तो वर्क करती ही करती है, साथ ही साथ एंड्रॉइड के लिए भी अवेलेबल हो गई है। जी हाँ, आप इसको पहले से जानते हैं, यह है Rufus एप्लीकेशन। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप Rufus एप्लीकेशन के थ्रू विंडोज़ या आईएसओ फाइल्स को पेन ड्राइव के साथ किस तरह से बूटेबल बना सकते हैं और बूट कर किस तरह से कर सकते हैं, सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो के एंड तक जरूर बने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, यदि आप Rufus एप्लीकेशन के थ्रू पेन ड्राइव को बूटेबल बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको वो विंडो का आईएसओ फाइल डाउनलोड करना होगा, जिस भी विंडो को आप बूटेबल बनाना चाहते हैं मोबाइल की हेल्प से। सो गूगल क्रोम ब्राउजर में यहाँ से आप उसका आईएसओ फाइल डाउनलोड कर लीजिएगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखे हैं चारों के चारों विंडो के। सो सिंपल सा हम अब हम चलते हैं प्ले स्टोर पे और प्ले स्टोर पे यहाँ से Rufus एप्लीकेशन को हमारे फ़ोन में इंस्टॉल कर लेंगे, जो कि हमें हेल्प करेगा पेन ड्राइव को बूटेबल बनाने में। सो ये बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन है, ये विंडोज़ पे और एंड्रॉइड्स पे भी वर्क करती है, दोनों जगह ये वर्क करती है। तो चलिए इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, थोड़ा सा समय लेगा। और दोस्तों, इसके लिए कुछ कंडीशंस बता रहा हूँ। अगर आपके मोबाइल की रैम कम होगी तो ये सपोर्ट नहीं करेगा या इंस्टॉल नहीं होगा, ये इनसफिशिएंट स्टोरेज दिखाएगा। विंडो डाउनलोड करने के लिए भी आपके फ़ोन में सफिशिएंट स्पेस होना ज़रूरी है, क्योंकि ये नॉर्मली अगर मैं बात करूँ किसी भी विंडो की मेमोरी की तो चार से पाँच, छः जी बी या सात जी बी या आठ जी बी इस तरह से हो सकते हैं। तो आपके मोबाइल की जो स्टोरेज है उतनी होनी चाहिए। अगर स्टोरेज कम है तो फिर आप नहीं कर पाएंगे। तो जैसे ही इंस्टॉल हो जाता है मैं आपको आगे के स्टेप बताऊंगा, वीडियो के एंड तक बने रहें और आपको सारी detail step by step provide करूंगा। तो थोड़ा सा वेट करें। ये हमारा Rufus एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया है। अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। ये हमारा Rufus एप्लीकेशन ओपन हो गया। अभी मैंने अपने मोबाइल में कोई भी पेन ड्राइव कनेक्ट नहीं किया है, कुछ भी कनेक्ट नहीं किया है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं नो यूएसबी डिटेक्टेड, यहाँ पे आपको शो कर रहा है। ये वाला पोर्शन आप देख रहे हैं, यहाँ पे नो यूएसबी डिटेक्टेड दिख रहा है। पेन ड्राइव को कनेक्ट कर देते हैं। ये हमने हमारी पेन ड्राइव, सैनडिस्क की पेन ड्राइव है, हमारे फ़ोन में कनेक्ट कर दी OTG adapter की हेल्प से। जैसे ही ओके करेंगे, ये हमारे Rufus एप्लीकेशन ने इसको डिटेक्ट कर लिया है, सैनडिस्क का पेन ड्राइव डिटेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें ध्यान देने वाली हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है कॉइन्स दिख रहे हैं, ये जो कॉइन्स है कोई भी एक्टिविटी करेंगे तो कॉइन्स चार्ज लगेगा। अब इसमें आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गेट कॉइन्स के लिए आपको क्या करना है, या तो आप ऐड देखकर अर्न कर सकते हैं या फिर आप पैसे देके भी इनको अर्न कर सकते हैं। बट हम पैसे क्यों खर्च करें, हमें अगर फ्री में मिल रहा है तो एक एक्टिविटी का जो चार्ज रहेगा वो मिनिमम टू कॉइन्स रहता है। तो टू कॉइन्स अर्न करने के लिए प्लस वाले साइन पे हम क्लिक करेंगे और वन फ्री एड कॉइन पे क्लिक कर देंगे तो एक ऐड आएगा और वो कॉइन हमारे बकेट में ऐड हो जाएगा। दोस्तों, हमने एक ऐड देख लिया, अभी हमारा एक कॉइन ऐड हो गया। यहाँ पे आप देख पा रहे हो एक कॉइन यहाँ पे शो हो रहा है। अब हमें एक और ऐड देखना पड़ेगा, तो सिंपल सा हम यहाँ पे क्या करेंगे, इस प्लस वाले साइन पे फिर से क्लिक करेंगे और फ्री वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो एक और ऐड आ जाएगा। दोस्तों, अब हमने दोनों ऐड देख लिए हैं और ये यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि दो कॉइन यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। अब इजीली आप आगे के स्टेप परफॉर्म कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं किस तरह से आगे के स्टेप परफॉर्म किए जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आता है पोर्शन टेबल। यहाँ पे एमबीआर और जीपीटी दो ऑप्शन आएंगे। तो आप या तो अपने सिस्टम का चेक कर लीजिएगा एमबीआर में है या जीपीटी में। मोस्ट ऑफ द सिस्टम का जो होता है वो एमबीआर में होता है, तो बाय डिफॉल्ट इसको एमबीआर सेलेक्ट करके रखिएगा। अब यहाँ पर आपको आईएसओ फाइल सेलेक्ट करना है। आईएसओ फाइल का मतलब होता है जो भी आपने इमेज फाइल विंडो का या फिर जो भी विंडो आपने इंस्टॉल करना चाहते हैं अपने पेन ड्राइव में बूटेबल बनाना चाहते हैं, जो विंडो आपने अपने फ़ोन में डाउनलोड किया है वो सिलेक्ट करना है हमें। तो इसको किस तरह से सिलेक्ट करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ पे पिक आईएसओ का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे जाना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये ब्राउज करेगा आपके मोबाइल को। सो मोबाइल में जहाँ पे भी आपने वो डाउनलोड किया है उसको कॉपी कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे लार्ज बार मेरे मोबाइल में ये ऑप्शन है, तो आपके में जहाँ पे भी आपने किया हो इंस्टॉल या डाउनलोड किया हो तो यहाँ पे से आप कर सकते हैं। डाउनलोड्स में जाएंगे, जिस भी ऑप्शन में आपने डाउनलोड किया है तो वहाँ से आप उसको कॉपी कर सकते हैं। अब सेलेक्ट करने के लिए आपको सिंपल सा क्या करना है, यहाँ पे आपको ये जो हमारी विंडो एट है, ये ये सेवन है, ये हमारी टेन है और ये इलेवन है। तो इनमें से जिसको भी आप सिलेक्ट करना चाहते हैं, अगर आपने एक ही सिलेक्ट करके रखा है, एक ही डाउनलोड करके रखा है, तो उसको इजीली सिलेक्ट करके आप, हम अगर विंडो 11 से करना चाहते हैं तो हम इसको सिंपल सा क्या करेंगे, इसको टैप कर देंगे और ये यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इसकी जो साइज़ है, ये देखिए इसकी जो साइज़ है वो है 5.18 जीबी, यानी कि 5 जीबी के आसपास है। और आपके फ़ोन में इतनी मेमोरी होना ज़रूरी है, तभी ये डाउनलोड होगा और तभी आपकी पेन ड्राइव की जो साइज़ होनी चाहिए वो मिनिमम 8 जीबी होनी चाहिए, तभी उसमें ईजिली हो पाएगा। सो अब हम जैसे ही स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारी जो पेन ड्राइव है वो बूटेबल बनना स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए मैंने स्टार्ट पे क्लिक करा, अभी यहाँ पे ये जीरो परसेंट शो कर रहा है। जैसे ये हंड्रेड परसेंट होगा तो हमारी पेन ड्राइव बूटेबल बन जाएगी। लेकिन एंड तक जरूर बने रहे, क्योंकि यहाँ पे जो डिटेल है, जो इन्फॉर्मेशन है कंप्लीट जब तक आप नहीं कर पाएंगे, मैं इसको बूट करके भी दिखाऊंगा, तब तक प्लीज़ स्टे करें और कट ना करें, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि कुछ आप गलती कर दें, कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है जिससे कि आपको फिर से मेहनत करनी पड़ सकती है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हमारे जो दो सुपर कॉइन थे, जो कॉइन थे यहाँ पे वो यूज हो चुके हैं, अब यहाँ पे जीरो जीरो हो चुके हैं। अगर आपको फिर से अर्न करना है तो अगेन आपको ऐड देखना होगा, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं इसके लिए।
इसको फास्ट कर देते हैं ताकि थोड़ा सा जल्दी प्रोसेस हो जाए। और ये हमने यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट करके इसको कंप्लीट कर दिया है। अब हमारी जो पेन ड्राइव है कम्प्लीटली बूटेबल बन चुकी है।
वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आशा करता हूँ आप पेन ड्राइव को बूटेबल बना पाए होंगे। अगर आपने कोई भी प्रॉब्लम फेस की है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। आज की वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलूंगा इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।